हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आज हम पढ़ने वाले हैं Oxford junior english translation के एक्सरसाइज एक सौ उनतालीस को। यहाँ पर आप लोग जो नीचे देख रहे हैं, इसे बनाने के लिए हमारे पास एक स्ट्रक्चर की ज़रूरत है और साथ ही साथ इसे किस तरह से बनाना है उसकी भी ज़रूरत है। तो इन सभी को मैं इस एक्सरसाइज को करने के बाद आप लोगों को लास्ट में बता दूंगा कि इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, उस स्ट्रक्चर पर किस तरह से बनाया जाता है और साथ ही साथ इससे हमने जो है किस तरह बनाया है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम बनाते हैं और अभी आप कॉपी कलम लेकर के रेडी हो जाइए और इसे अपने कॉपी कलम पर, अपने कॉपी पर कॉपी कर लीजिए। ठीक है, अपने कॉपी पर लिख लीजिए और फिर लास्ट में देख लीजिएगा और उसे प्रैक्टिस कीजिएगा। तो चलिए हम बनाते हैं। यहाँ पर वह कहाँ रहती है यह पता है। इसमें आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा ये कि डब्ल्यू एच सेंटेंस है, लेकिन इसे उस तरह से बनाना नहीं है, आपको दूसरी ढंग से बनाना है। वो मैं आप लोगों को अभी भी बता देता हूँ थोड़ा सा। तो यहाँ पर आप लोगों को किस तरह से बनाना है, जो भी आपको actually sorry W H word है उसे पहले लिखना है। लिखेंगे वेयर, क्योंकि कहाँ का हो जाता है वेयर। ठीक है, वेयर लिखने के बाद आपको जो भी यहाँ पर सब्जेक्ट दिया गया वो लिख देना है। उसके बाद जो भी यहाँ पर दिया गया है वो लिख देना है, जो भी वर्ब दिया गया है। ठीक है, इतना लिखने के बाद आप लोग जैसे इससे पहले वाले में देखे थे कि टू लगा करके बनाया करते थे आप, यहाँ पर आपको इज लगा करके बनाना होता है। लिखेंगे इज और पता है का हो जाता है यहाँ पर यह का जो होता है, यहाँ पर इज का प्रयोग किया जाता है यह के लिए। ठीक है, यहाँ पर पता का नन हो जाता है, लिखेंगे K N O W N none. ठीक है, और इन सभी का जो है आप लोगों को जो ये हम बना रहे हैं इसका पिक्चर आपको मिल जाएगा इंस्टाग्राम पर, वहाँ पर आप जा कर के देख सकते हो कि इसे किस तरह से। और यह वीडियो अपलोड होने के बाद 10 मिनट बाद ही उसे अपलोड कर दिया जाता है मेरे फेसबुक ग्रुप पर, फेसबुक सॉरी फेसबुक ग्रुप पर, और यहाँ पर जो व्हाट्सएप ग्रुप पर भी कर दिया जाता है, यानी कि भेज दिया जाता है, अपलोड कर दिया जाता है। साथ ही साथ आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाएगा। और न्यू अकाउंट है पिंटरेस्ट, अगर आप चाहते चलाते हो पिंटरेस्ट तो वहाँ पर भी जा कर के एक बार हमें देख सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो साथ ही साथ। और चलिए हम इसे बनाते हैं। ठीक है, आगे हम देखते हैं कि तुम क्या करते हो या यह मुझे पता है। तुम क्या करते हो यह मुझे पता है। तो यहाँ पर हम बनाएंगे कि जो हमारा यानी कि जो दिया गया है हमारा डब्ल्यू एच वर्ड उसे लिखना है। लिखेंगे what, W H A T what. उसके बाद जो भी हमारा सब्जेक्ट दिया गया वो लिख देना है। उसके बाद जो भी यहाँ पर हमें वर्ब दिया गया वो लिख देना है। अब उसके बाद इज लगा करके जो हमारा यहाँ पर है लिख देंगे नन मी, नन मी। अब यहाँ पर नन मी क्यों लिखा हमने कि मुझे पता है। ठीक है, मुझे पता है का तो हो जाता है नन और मुझे का मी। ठीक है, मैं को यहाँ पर मी लास्ट में लिखा जाता है। ठीक है, ये प्रोनाउन के अंतर्गत आ जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं हम तीसरे नंबर में, यहाँ पर है वह कब लौटेगी यह अनिश्चित है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर जो भी प्रेजेंट टेंस के अंतर्गत आता है उसी में आप लोगों को इस तरह से बनाना है। जो भी फ्यूचर में आ जाता है उसे आप लोगों को उस ढंग से नहीं बनाना है, वहाँ पर जो भी ऑक्सिलरी वर्ब आता है उसका यूज जरूर करना है, जैसे कि मैं यहाँ पर करने जा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए कब का हो जाता है वैन, लिखेंगे वैन, ठीक है, वैन ही जो भी आपको सब्जेक्ट दिया गया। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, जो भी यहाँ पर देखिए जब भी आप फ्यूचर में जाते हो तो वहाँ पर सेल विल का यूज होता है। यहाँ पर लिखेंगे विल क्योंकि यहाँ पर ही दिया गया है, लिखेंगे ही, सॉरी ही के बाद लिखना हमें विल, उसके बाद लौटेगी, लौटना का हो जाता है रिटर्न, तो यहाँ पर लिखेंगे R E T U R N return. उसके बाद आपको इज लगा करके इसे लिख देना है, यानी कि अनिश्चितता का हो जाता है अनसर्टेन, ठीक है, अनसर्टेन, ठीक है, अनसर्टेन होता है। यहाँ पर लिखेंगे uncertain, C E R T A I N, uncertain, ठीक है। इसका मैं आप लोगों को स्क्रीन पर दे दूंगा, वहां पर आप देख सकते हो। अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि यहाँ पर वह कब मरा यह पता नहीं है। यहाँ पर भी आप लोगों को दो आ जाता है और ये जो है आप लोगों को पास्ट में आ जाता है। यहाँ पर हमें किस तरह से बनाना है वो भी चलिए देखते हैं। आपको लिखना है किस तरह से, देखिए कि वह कब मरा, तो यहाँ पर लिखेंगे when, when he, ठीक है, when he dead, D I E D. अब यहाँ पर आपको कोई भी ऑक्सिलरी वर्ब का यूज नहीं करना है, सिर्फ आपको क्या कर देना है, यहाँ पर जो ये है इसे सेकेंड यानी कि सेकेंड पर, यानी कि सिंगुलर नंबर होता है, प्लुरल नंबर होता है, वहाँ पर जो verb one, verb two, verb three होता है उसमें वर्ब टू को यहाँ पर लिखना है, डेड जैसे कि हो जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, लिखना है डज, डज और इज का प्रयोग करना है और उसके बाद लिख देना है not none, N O W N none हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए हमने किस तरह से यूज किया, इज को जो है डज और नॉट के बीच में दे दिया। अब तब हमने जो है अपना जो भी है वो लिख दिया, ठीक है। इज के बाद यहाँ पर इज का प्रयोग किस तरह से करना है वो आप लोग देख लीजिए, जहां पर नहीं लगा हुआ रहता है, ठीक है। अब आगे हम चलते हैं, आगे है रीता कब नाचेगी यह तय नहीं है, और इसे चलिए हम बनाते हैं। यहाँ पे रीता कब नाचेगी, यहाँ पर कब का हो जाता है वैन, लिखेंगे वैन, वैन यहाँ पर हम लिखेंगे रीता, और उसके बाद आपको क्या करना है वो चलिए देखते हैं। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर देखिए कि नाचेगी, यहाँ पर हमें जो है प्रयोग कर लेंगे एक जो वर्ब का जो कि यहाँ पर लगेगा, और उसके बाद लिख देंगे अपना जो भी वर्ब है डांस हमने लिख दिया। और उसके बाद यहाँ पर देखिए नहीं का यूज हुआ है, लिखेंगे डज, ठीक है। इज के बाद आपको जानते हैं कि नॉट लगाना है और उसके बाद जो भी है उसे लिखना है। तो आप लिखेंगे decided, D I C D E C I D E D, decided, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो है आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो आप वहां से भी देख करके लिख सकते हो अपनी कॉपी पर।
अब उसके बाद चलिए देखते हैं कि दिया गया छठवें नंबर पर कि वे लोग कहाँ गए, यह एक रहस्य है। वे लोग कहाँ गए, यह एक रहस्य है। इसे किस तरह से बनाना है, सबसे पहले आप लोगों को लिखना है डब्ल्यू एच वर्ड, लिखना है W H E R where. अब उसके बाद देखिए जो भी सब्जेक्ट है यहाँ पर दे हमने लिख दिया। अब उसके बाद आप लोगों को हमने बोला था कि जो भी पास्ट में है उसे यानी कि वर्ब टू में लिखना है, तो आप लिखेंगे वेंट। वेंट लिखने के बाद अब आप लोगों को लिखना है क्या है कि इज का प्रयोग करना है, इज अ मिस्ट्री, यानी कि रहस्य का हो जाता है mystery, M Y S T E R Y mystery, ठीक है। अब आगे हम चलते हैं, आगे है कि राम पटना क्यों गया, यह एक रहस्य है। यहाँ पर हम चलिए बनाते हैं कि राम पटना क्यों गया, यह एक रहस्य है, तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे वो चलिए देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम देखिए लिखेंगे कि वाई, वाई, ठीक है, वाई राम, वाई राम, ठीक है, वाई राम वेंट, क्योंकि यहाँ पर देखिए पास्ट में है, लिखना went to, went to Patna, P A T N A Patna, is a mystery, is a mystery, M Y, sorry ऊपर थोड़ा कर देता हूँ, M Y S T E R Y mystery. चलिए हम आगे देखते हैं। अब आगे जो दिया गया कि वह क्यों हंस रहा था, यह एक रहस्य है, इसे हम किस तरह से बनाएंगे वो चलिए देखते हैं। आठवें नंबर को बनाने के लिए हमारा सबसे पहले एक जो भी डब्ल्यू एच वर्ड है उसे लिख देंगे, लिखेंगे वाई, और उसके बाद जो भी हमारा सब्जेक्ट है उसे लिखना है ही, हमने लिख दिया। अब उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, जो भी यहाँ पर देखिए था का यूज हुआ है इसलिए हम यहाँ पर लिख देंगे वाज, जो भी इसका ऑक्सिलरी वर्ब यूज करना होगा क्योंकि यहाँ पर है, और हमने आप लोगों को बताया था कि सिर्फ आपको प्रेजेंट टेंस में उसका यूज नहीं करना है। यहाँ पर लिखना वाज और उसके बाद देखिए L A U G H I N G laughing, उसके बाद लिखना है जो भी इज का प्रयोग करना है और इज अ मिस्ट्री लिख देना है M Y S T E R Y mystery. चलिए अब हम आगे चलते हैं। आगे है वह क्या सोचता है या मुझे पता है, वह क्या सोचता है या मुझे पता है। सबसे पहले हम लिखेंगे वाई वाट, ठीक है, W H A T what, what he, जो भी हमारा सब्जेक्ट है वाट ही थिंक, और ये देखिए हमारा जो है ये आ जाता है प्रेजेंट टेंस में, इसलिए हमें यहाँ पर कोई भी ऑक्सिलरी वर्ब यूज नहीं करना है। और उसके बाद लिख देना इज, ठीक है, none me, K N O W N none me. चलिए अब उसके बाद है पृथ्वी गोल है, यह सबको पता है। यहाँ पर हमें बनाना है किस तरह से वो चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए दैट का यूज करना है सबसे पहले, और यहाँ पर लिखेंगे that the earth, E R T H earth is round, is round, R O U N D. अब उसके बाद लिखना इज, अब जो भी यहाँ पर प्रयोग किया गया सबको पता है, लिखना N O K N O W N none to all, यानी कि सबको पता है। अब आगे चलते आगे राम क्या सोचता है, ठीक है, राम क्या सोचता है, यह एक यानी कि यह मुझे पता है, ठीक है। राम क्या सोचता है यह मुझे पता है। इसे बनाने के लिए चलिए देखते हैं कि किस तरह से बनाना है। अब है राम क्या सोचता है यह मुझे पता है, तो इसे हम किस तरह से बनाएंगे वो चलिए देखते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले अपना लिखेंगे जो भी डब्ल्यू एच वर्ड है, लिखना है what Ram, what Ram think लिखना है, T H I N K think. और हम लिखेंगे यहाँ पर देखिए कि थिंक के बाद हमें क्या लिखना है, इसके बाद हम हमें इज का प्रयोग करना है। कलम के कारण हमें जो है इसे एक्सचेंज कर दिया हमने, तो यहाँ पर लिखेंगे इज, ठीक है, इज। अब उसके बाद देखिए मुझे पता, यह यानी कि मुझे पता है, तो पता है का हो जाता है known, K N O W N known, और मुझे का हो जाता है मी, ठीक है। यहाँ पर हमने ये लिख दिया। अब आगे हम चलते हैं और आगे देखते हैं कि क्या है। आगे है राम ईमानदार है, यह स्पष्ट है। राम ईमानदार है, यह स्पष्ट है। इसे हम किस तरह से बनाते हैं चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा जो है एक सब्जेक्ट दिया गया है, तो आगे हमारा राम ईमानदार है। यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट जो है, यहाँ पर हमारा जो इसमें सबसे पहले आपको दैट का प्रयोग करना होगा। लिखेंगे that Ram, that Ram is honest, जो भी है इसे हम बना देंगे H O N E S T honest. अब उसके बाद हमें देखिए दिया गया यह स्पष्ट है, और स्पष्ट है का हो जाता है क्लियर, यहाँ पर लिखना इज क्लियर, ठीक है, C L E A R clear. चलिए हमारा जो है ये बन चुका है। अब हम आगे देखते हैं, आगे दिया गया है तुम एक चोर हो यह सबको पता है। इसे हम किस तरह से बनाएंगे, यहाँ पर भी एक सब्जेक्ट दिया गया है, यहाँ पर लिखेंगे that you are, that you are a thief, T H I F thief. अब देखिए इसमें लगाएंगे इज का प्रयोग। अब देखिए नॉन सबको पता है, तो यहाँ पर लिखेंगे K N O W N known means पता है, और टू ऑल यानी कि सबको, सबको पता है। अब इस तरह से बनाने के बाद हम आप लोगों को अब स्ट्रक्चर बताएंगे। तो चलिए देखते हैं अपने स्ट्रक्चर को किस तरह से हम इसे बनाएंगे, साथ ही इसमें किस किस तरह से हमने जो है इसे बनाया है, ठीक है। इसे बताने के लिए हम आप लोगों को दो तीन टिप्स देना चाहते हैं। जैसे कि हमने जो है यहाँ पर ले लिया कि वह कहाँ रहती है, ये जैसे कि हमने शुरू में ही इसे बनाया था। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, कहीं कहीं पर आप लोगों को देखिए डब्ल्यू एच वर्ड जैसे कि कहाँ, क्या, कैसे, ये सभी दिया जाता है, कब, तो इन सभी को आपको पहले लिखना है। अब इतना लिखने के बाद करना क्या है, W H E R E where. अब इसके बाद आपको लिखना है सब्जेक्ट, यहाँ पर जैसे हम लिखते हैं सब्जेक्ट। उसके बाद आप लोगों को जो भी वर्ब है वो लिख देना है, ठीक है। अब उसके बाद इज लगा करके जो भी आपको ऑब्जेक्ट दिया जाता है उसे लिखना है, इज प्लस इज करना है और उसके बाद लिख देना है ऑब्जेक्ट, ठीक है। इस तरह के वाक्य जैसे कि यहाँ पर रहता है कि वह कहाँ रहती है, ठीक है। इस तरह के वाक्य अगर दिया जाता है, रहती है, यह पता है, ठीक है, यह पता है या यह मुझे पता है, ठीक है, मुझे यानी कि इस तरह से जैसे कि मान लीजिए कि तय नहीं है, तय है, इस तरह से जो है, जो भी वाक्य दिया जाता है जिसमें कि शुरू में इस तरह से वाक्य बनाया हुआ रहता है, उसे इस तरह से बनाना है। अब आ जाती है कि कहीं कहीं पे आप देखिएगा कि फ्यूचर टेंस का भी यूज किया जाता है, तो वहाँ पर हमें किस तरह से यूज करना है। जब भी आप देखो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अलावा आ जाए तो वहाँ पर आप लोगों को एक्सुलरी वर्ब का यूज जरूर करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि वह कब लौटेगी, ठीक है, वह कब लौटेगी यह अनिश्चित है, यह अनिश्चित है। जैसे कि हमने जो है यहाँ पर अपने एक्सरसाइज से ही ले लिया है, अनिश्चित है, यहीं पे लिख देते हैं। चलिए हम इसे अब किस तरह से बनाएंगे उसका हम सिर्फ आप लोगों को स्ट्रक्चर बता दें, ठीक है। वहाँ पे बनाया हुआ है, आप वीडियो को पीछे जाकर के भी देख सकते हो, ठीक है। तो वो शुरू में ही बताया गया तो आप आसानी से देख पाओगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हम देखते हैं कि किस तरह से, देखिए इसका तो हमें देखिए यानी कि जो भी हमारा यानी कि क्या बोले, हाँ डब्ल्यू एच वर्ड है, उसे हम यहाँ पर शुरू में लिखने के बाद हमारा जो भी है सब्जेक्ट उसे लिखना है, उसके बाद जो भी वर्ब दिया गया है। अब यहाँ पर आप लोगों को वर्ब से पहले आप लोगों को करना क्या है, देखिए वर्ब से पहले जो भी यहाँ पर एक्जुलरी वर्ब अपने सब्जेक्ट के अनुसार यहाँ पर एक्जुलरी वर्ब लगेगी। तो यहाँ पर देखिए गी का प्रयोग हुआ, इसका मतलब है कि फ्यूचर में चला गया, तो यहाँ पर सेल या विल का प्रयोग होगा। यहाँ पर देखिए विल का प्रयोग होगा, यहाँ पर या सेल लगेगा या विल लगेगा, ठीक है, सेल या विल लगेगा। अब इतना लगने के बाद हमें करना क्या है, अब देखिए जो भी हमारा वर्ब है उसे लिख देना है। अब उसके बाद इजी लगा करके जो भी आपको ऑब्जेक्ट में दिया जाता है वो लिख देना है। हमारा ऐसे जो भी सेंटेंस है वो बन के रेडी हो जाएगा। अब आ जाता है आपको पास्ट टेंस में, पास्ट टेंस में आप किस तरह से बना पाओगे उसे चलिए हम देखते हैं। जैसे कि वहीं से हम लेते हैं, वह कब मरा यह पता नहीं, वह कब मरा मरा यह पता नहीं है, पता नहीं है, पता नहीं है, ठीक है। इतना लिखने के बाद देखिए यहाँ पर है when, when he dead, sorry हम इसे बनाना नहीं चाहते थे। अब देखिए यहाँ पर जो भी हमारा यानी कि डब्ल्यू एच वर्ड है उसे लिखना है। जैसे वैन आ, यहाँ पर वैन आ जाता है, आप वेयर भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, जो भी ऑब्जेक्ट यानी कि सब यानी कि डब्ल्यू एच वर्ड है, सॉरी मैं भूल गया था, सॉरी। यहाँ पर डब्ल्यू एच वर्ड जो भी है यहाँ पर हमने जो है थोड़ा इधर कर दिया था, ठीक है। वैन यहाँ पे हमने लिखा, जो भी आ सकता है वैन आ सकता आ सकता है, वेयर आ सकता है, वाट आ सकता है, वाई आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है, जो भी डब्ल्यू एच वर्ड में आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इतना लिखने के बाद आपको सब्जेक्ट जैसा कि सब में जानते हैं आपको लिखना है। उसके बाद जो भी यहाँ पर हमारा वर्ब है उसके बाद वर्ब लिखना है।
लेकिन यहाँ पर कौन सा वर्ब लिखना है, वर्ब टू लिखना है। क्या लिखना है, वर्ब टू का यूज करना है। जिस तरह से कि आप पास्ट टेंस में करते हो उसका प्रयोग करने के बाद अगर यहाँ पर नहीं है, नहीं का प्रयोग अगर नहीं नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे जो नहीं लगा हुआ है वो अगर नहीं है तो आप क्या कीजिएगा, डज, यहाँ पर हम आप लोगों को दिखाते हैं इसको किस तरह से बनाना, पहले सुनिए। अब यहाँ पर देखिए इस इतना लिखने के बाद आपको प्रयोग करना, अगर नोट लगा हुआ है तो डज का, अब उसके बाद जो भी आपका यानी इज लगाते हैं किसी भी वर्ड के पहले, आ, यानी कि जो भी ऑब्जेक्ट लिखते हैं इस तरह के वाक्य में, तो यहाँ पर देखिए इज के बाद हमें नोट का प्रयोग करना है। नोट का प्रयोग करने के बाद अब आप लोगों को जो भी ऑब्जेक्ट दिया जाता है वो लिख देना है। अगर यहाँ पर कि यहाँ पे ये जो नहीं है ये अगर नहीं रहता तो ये जो डज और नॉट है इसे हमें डिलीट कर देना है, यानी कि यहाँ से यहाँ पर नहीं लिखना है, सिर्फ लिखना है इज प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है। यहाँ लेकिन यहाँ पर अगर वर्ब यानी कि पास्ट टेंस में आ जाता है, यहाँ पर जो भी वर्ब आपको दिया गया है तो यहाँ पर आप क्या कीजिए कि वर्ब टू का यूज करेंगे। तो चलिए हम इस तरह इसी तरह के और भी आगे दिए गए हैं उसे हम देखते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि दैट यानी कि दैट का प्रयोग किस तरह से करते हैं। जैसे कि आपने लास्ट वाले यानी कि इस एक्सरसाइज में जो लास्ट में कुछ यानी कि सेंटेंसेस थे उसे हमने जैसे कि दैट लगा करके बनाया था, तो उसे दैट लगा करके क्यों बनाते हैं, किस तरह से बनाते हैं, वो उसका भी स्ट्रक्चर आप लोगों को चाहिए। तो उसका स्ट्रक्चर चलिए हम बनाते हैं और आप लोगों को दिखाते भी है किस तरह से हम बनाते हैं, ठीक है। आपको सबसे पहले क्या करना है, जैसे देखिए हम यहाँ पर एक यानी कि सेंटेंस लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो है लिख लिया है कि पृथ्वी गोल है, यह सबको पता है। यहाँ पर हमने क्या किया था, शुरू में दैट का प्रयोग किया था, ठीक है। इसे हम बना करके आप लोगों को तब दिखाते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा दैट, ठीक है, इसी तरह से हमने बनाया था that the earth, E A R T H, earth is round, is none, is none, ठीक है, इज नन टू ऑल, ठीक है। इतना लिखने के बाद अब देखिए हमने जो यहाँ पर किस तरह से बनाया है। अगर आपको एक सेंटेंस दिया जाता है जो कि प्रेजेंट टेंस का है, तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, ये देखिए हमारा एक सेंटेंस है, ठीक है, और यहाँ पर देखिए पृथ्वी गोल है, इसे हम किस तरह से बना सकते हैं, द अर्थ इज राउंड बना सकते हैं, द अर्थ इज राउंड. अब यहाँ पर ये दैट का प्रयोग हमने इसलिए किया कि लास्ट में हमने जो इज लगा करके नन टू ऑल लिखा है, तो यहाँ पर इसका प्रयोग हम करते हैं इन दोनों संख्या यानी कि दोनों को जो जोड़ने के लिए, ठीक है। क्या करने के लिए, जोड़ने के लिए यहाँ पर हम दैट का यूज करते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे दैट प्लस लिखेंगे जो भी हमारा सब्जेक्ट दिया गया है, ठीक है, सब्जेक्ट जो भी दिया गया है। अब उसके बाद जो भी हमारा यानी कि इज दिया जाता है, ठीक है, इज या आर जो भी यहाँ पर प्रयोग किया जाता है, एम इज आर, ठीक है, एम इज आर.
तो यहाँ पर एम is are का प्रयोग नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर कोई भी यानी कि द यानी कि कोई निश्चित यानी कि वस्तु ही आ सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इतना लिखने के बाद अब आप लोगों को वर्ब लिखना है, जो भी आपका दिया गया है। वर्ब में कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, जैसा वर्ब आता है वैसे ही यहाँ पर लिख देना है, वर्ब वन लिखना है, ठीक है। अब इतना करने के बाद आपको इज का प्रयोग आप जानते हैं कि प्रयोग करना है। अब उसके बाद जो भी आपका ऑब्जेक्ट है उसे लिख देना है। तो वेरी सिंपल था और इस तरह के वाक्य बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और यह वीडियो हो चुका है बहुत लंबा। अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी पसंद आए और आप लोगों को इस वीडियो में बहुत सारे कुछ सीखने को मिले हैं जैसा कि हमें पता है, तो आप अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बगल में जो घंटी का आइकॉन आता है उसे प्रेस कर दीजिए। एडमिशन लेने की यहाँ पर कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप कहीं इंग्लिश सीखने जाते हो तो वहाँ पर आप लोगों को कुछ फीस भरनी पड़ती है, यहाँ पर आप लोगों को फीस भरने की ज़रूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ना है। और यहाँ पर आप लोगों को आपके भलाई के लिए मैं बोल रहा हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में घंटी का आइकॉन आता है उसे प्रेस कर दीजिए, जिससे कि जो भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप सबसे पहले उसे देख पाओ। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं इसी तरह के अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।